Hello friends, welcome to Manashvi exam solutions. Friends, आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है Factorsaffectingcurriculumdevelopment, पाठ्यक्रम को प्रभावित करने वाले कारक। प्रीवियस वीडियो में हम फिलोसॉफिकल फैक्टर को डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो में हम Psychological Factor, मनोवैज्ञानिक कारक को डिस्कस करेंगे। शिक्षा की वर्तमान धारणा के अनुसार शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य बालक के व्यवहार में अपेक्षित परिवर्तन लाना है। एट प्रेजेंट Education का जो एम है वो स्टूडेंट्स के बिहेवियर में डिजायरेबल चेंज लाना है। इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए बच्चों के व्यवहार को चेंज करने के लिए पाठ्यक्रम का निर्माण बच्चों के अनुसार ही किया जाना चाहिए। बालकों की प्रकृति, उनके विकास के विभिन्न स्तर, उनकी क्या आवश्यकताएँ हैं, उनकी क्या रुचियाँ हैं, इन सब को ध्यान में रखकर पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाना चाहिए। कुछ मनोवैज्ञानिक कारक देखते हैं जिनका इफ़ेक्ट Curriculum पर पड़ता है। इनमें से फर्स्ट है व्यक्तिगत विभिन्नता एवं पाठ्यक्रम। विश्व में कोई भी दो व्यक्ति सभी रूपों में एक जैसे नहीं हो सकते। यहाँ तक कि जो जुड़वा बच्चे होते हैं उनमें भी विभिन्नताएँ होती है। इसलिए विद्यालय में जो स्टूडेंट्स होते हैं उनका वर्गीकरण प्रतिभा संपन्न, सामान्य, धीमी गति से सीखने वाले, पिछड़े, मंदबुद्धि आदि के रूप में किया जाता है। कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो स्लो लर्नर होते हैं, बहुत धीरे धीरे सीखते हैं, और कुछ गॉड गिफ्टेड कहा जाता है कुछ को, जो कि बहुत जल्दी सीख जाते हैं। तो जब Curriculum का निर्माण किया जाता है तो इन सब को ध्यान में रखकर ही Curriculum बनाया जाता है। ऐसे ही विभिन्न आयु वर्ग के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए अलग-अलग पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाना उपयोगी है। नेक्स्ट है अभिरुचि एवं पाठ्यक्रम। जो Curriculum बनाया जाता है वो स्टूडेंट्स के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग बनाया जाना चाहिए। साथ ही Curriculum ऐसा होना चाहिए जिसको कि जब इम्प्लीमेंट किया जाता है तो उसमें बच्चों का इंटरेस्ट धीरे-धीरे डेवलप होता जाए। पाठ्यक्रम का निर्माण करते समय पाठ्यक्रम बच्चों के जीवन से संबंधित होना चाहिए। इस प्रकार के बच्चों वो जो Curriculum होता है उसमें बच्चों का इंटरेस्ट स्वयं ही विकसित हो जाता है। नेक्स्ट है परिपक्वता तथा पाठ्यक्रम। मनुष्य की आयु में वृद्धि के साथ समुचित ढंग से होने वाले शारीरिक और मानसिक परिवर्तनों को मनोविज्ञान में परिपक्वता की संज्ञा दी जाती है। अतः पाठ्यक्रम नियोजन में अधिगम अनुभवों की परिपक्वता के स्तर से संबंधित किया जाना आवश्यक है कि जो भी उनको लर्निंग एक्सपीरियंस दिए जाते हैं वो उनके मैच्योरिटी लेवल के अकॉर्डिंग दिए जाने चाहिए। स्टूडेंट्स की क्या एज है उसके अकॉर्डिंग जो Curriculum है वो बनाया जाना चाहिए। कुछ समय पहले तक तार्किक ज्ञान माध्यमिक स्तर से पहले देना ठीक नहीं समझा जाता था, किंतु अब तार्किक ज्ञान संबंधी पाठ्यक्रम का समावेश प्राथमिक ही नहीं बल्कि पूर्व प्राथमिक स्तर पर भी उचित माना जाने लगा है। बालक किसी भी बात को तभी सीख सकता है जब उसमें शारीरिक एवं मानसिक परिपक्वताएं होती है। बच्चों की शारीरिक और मानसिक विशेषताओं के आधार पर पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाता है। मनोविज्ञान के विकास ने शिक्षा के हर पक्ष को प्रभावित किया है। मनोवैज्ञानिक प्रकृति के अनुसार शिक्षा बाल केंद्रित होनी चाहिए कि चाइल्ड सेंटर्ड Education होनी चाहिए। इसके साथ ही खेल मनोविज्ञान, नैतिक विकास का मनोविज्ञान, चिंतन मनोविज्ञान आदि का अध्ययन भी किया जा रहा है। इन सब का पाठ्यक्रम पर प्रभाव पड़ा है। साइकोलॉजी में जो रिसर्च हुई है, जो काम हुआ है साइकोलॉजी के फील्ड में, उसका Curriculum पर बहुत अधिक इफ़ेक्ट पड़ा है। मनोविज्ञान के विकास के कारण ही अनेक देशों में बालकों की आवश्यकताओं के आधार पर पाठ्यक्रम के निर्माण का प्रयास किया है। इस वीडियो में हमने डिस्कस किया कि मनोवैज्ञानिक कारक पाठ्यक्रम को कैसे प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि सोशियोलॉजिकल फैक्टर या सामाजिक कारक पाठ्यक्रम को कैसे प्रभावित करते हैं। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। यदि वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and for more educational videos मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। Thanks for watching my video.